Hello friends, मैं Pramila I N D chef में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, एक कच्चे आलू है, आज इसी की रेसिपी हम आपके साथ शेयर करेंगे व्रत में खाने के लिए। कल एकादशी है फ्रेंड्स, उसी के उपलक्ष्य में ये हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तो देख पा रहे होंगे, इस आलू को पहले छिलका हटा लेना है, जितने भी हमारे पास आलू है। अब इतना बड़ा एक बर्तन लेना है, सभी को अच्छे से ग्रेट कर लेना है। तो फ्रेंड देख पा रहे होंगे, ग्रेट करने वाला ज़्यादा पतला नहीं है, इस तरह से इसका होल मोटा है। तो जितने भी आलू हैं इसी तरह से हमें ग्रेट कर लेना है। बहुत ही कुरकुरे पकौड़े बनके तैयार होंगे फ्रेंड्स, एक बार हमारे तरीके से ज़रूर बनाना। ये हमारे सारे आलू ग्रेट हो गए हैं। अब इसके अंदर डालेंगे पानी। पानी डाल के अच्छे से धो के साफ कर लेना है तीन पानी से। तो फ्रेंड देख पा रहे होंगे, हाथों से मसलते हुए इसे हमने अच्छे से साफ कर लिया है। अब इसे निचोड़ते हुए एक इस तरह से थाली लेंगे। अब सारे जो है देख पा रहे होंगे, इसी तरह से निचोड़ते हुए हम बाहर थाली में रख लेंगे। तो ऐसे ही जितने भी हमारे पास ग्रेट किया हुआ आलू है, इसी तरह से सभी को छानते हुए बाहर निकाल लेना है। तो यहाँ पर हम निकाल लिए फ्रेंड्स। इसके अंदर डाले हमने बारीक कटा हुआ धनिया, ये हमने डाला कुटी हुई काली मिर्च, ये है सेंधा नमक, व्रत वाले नमक है फ्रेंड्स। व्रत में बना रहे हो तो आप सेंधा नमक का ही इस्तेमाल करना। अब यहाँ पर हमने लिया है हरी मिर्च, बारीक कट कर रहे हैं फ्रेंड्स। आप अपने टेस्ट के अनुसार हरी मिर्च लेना। अगर आप कटी हुई नहीं पसंद करते हो तो यहाँ पर आप पिसी हुई भी ले सकते हो। ये हमने डाला सिंघाड़े का आटा, सिर्फ दो टेबल स्पून फ्रेंड्स, सिर्फ इसे अच्छे से मिलाने के लिए। तो देख पा रहे होंगे, इस तरह से अगर आप बनाओगे ना, बहुत ही कुरकुरे पकौड़े बनके आपका तैयार होगा। बिल्कुल मिनटों में बना सकते हो फ्रेंड्स। अब इसे दो मिनट तक हम रख देंगे मिला के अच्छे से, ताकि ये जो हमारा आलू है ना अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। तो इसी तरह से मिला के हम रख देंगे दो मिनट के लिए। ये हमने रखा है कढ़ाई, कढ़ाई को अच्छा सा गरम कर लिए हैं फ्रेंड्स। अब इसके अंदर डाल रहे हैं देसी घी। व्रत के लिए बना रहे हैं तो देसी घी से ही बनाना। तो अब घी को क्या करेंगे, गरम कर लेना है अच्छा सा। तो फ्रेंड यहाँ पर गैस को हमने जला लिया है, घी हमारा गरम हो गया है, देख पा रहे होंगे। अब एक एक हम पकोड़े इतने बड़े साइज़ में डाल रहे हैं, देख पा रहे होंगे। इसी तरह से सारे पकोड़े को हम डाल लेंगे।
अलग अलग फ्राई करेंगे डाल के, जितने भी पकौड़े आएँगे उतना हम डालेंगे फ्रेंड्स। घी हमने थोड़ा सा लिया है, जितना हमें फ्राई करना होता है उतना ही घी कढ़ाई के अंदर डालते हैं। तो दो मिनट तक हमने हिलाया डुलाया नहीं है फ्रेंड्स, देख पा रहे होंगे हम स्पून से इसे पलट रहे हैं। देख पा रहे होंगे इस तरह से कलर चेंज हो गया हमारा दो मिनट तक। फिर हम इसे पलट रहे हैं। तो पहले हमने क्या किया है, घी को अच्छा सा गर्म किया है, फिर इसके बाद हमने पकौड़े को डाला है। फिर गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम रख लिए है फ्रेंड्स, ताकि इससे हमारे जो पकौड़े हैं ना बहुत ही कुरकुरे बनेंगे। तो कलर देख पा रहे होंगे कितना अच्छा आ गया है। अब घी से अब हम बाहर निकालेंगे पकौड़े को छान के। तेल जो यानी पकौड़े का जो तेल है यानी घी है, अच्छे से निचोड़ लेना है, फिर इसे बाहर निकालना है। तो फ्रेंड देख पा रहे होंगे ये हमारे पकौड़े बनके तैयार हो गए हैं सारे। तो इसी तरह से बाहर निकाल लेते हैं छानते हुए। एक बार हमारे तरीके से पकौड़े ज़रूर बनाना। अगर पकौड़े की रेसिपी आपको अच्छी लगी तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलना। बहुत ही ये क्रिस्पी है पकौड़े, एक बार इसे ज़रूर ट्राई करना फ्रेंड्स। देख पा रहे होंगे कितना ये क्रिस्पी है, जितने ये बाहर कुरकुरे हैं उतना ही अंदर है। आप इसे नारियल की चटनी के साथ व्रत में खा सकते हो, मूंगफली की चटनी बना के नारियल के साथ खाने में बहुत टेस्टी है फ्रेंड्स। एक बार इसे ज़रूर ट्राई करना। आप इसे रोज़ के नाश्ते या चाय में भी बना के ले सकते हो, मिनटों में बना के ले सकते हो फ्रेंड्स। आपके घर में सभी को ये।